नमस्कार। भारत के कानून को ज़रा समझें तो आपने कई सारी वेबसाइट्स विज़िट करी होंगी। ऐसी वेबसाइट जिसमें पोर्नोग्राफिक कंटेंट होते हैं, सेक्सुअल अब्यूसिव कंटेंट होते हैं और रोज़ाना आज के टाइम पे कोई नई बात नहीं है। जब आप विज़िट करते हैं, कई लोगों के साथ में अब इस पे भी फ्रॉड होने शुरू हो गए। किस तरीके से? धोखाधड़ी के आप भी शिकार बन सकते हैं जब आप इस तरीके की वेबसाइट को अपने मोबाइल फ़ोन से, लैपटॉप से, कंप्यूटर से जब विज़िट कर रहे होंगे, उस समय आपको एक मैसेज आएगा, आपको एक विंडो पॉपअप होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसमें एक नोटिफिकेशन आएगा या आपको डिस्प्ले होगा, आपके कंप्यूटर स्क्रीन में, मोबाइल फ़ोन में ही डिस्प्ले होगा कि आप ये जो कंटेंट देख रहे हैं ये भारत के कानून के हिसाब से इलीगल है और इस वजह से आपको पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माना भरना पड़ेगा। अगर आपने पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माना नहीं भरा तो आपको तकलीफ़ का सामना ये करना पड़ सकता है कि पुलिस आपके घर पर आएगी और आपको अरेस्ट कर लेगी। अगर आपके साथ में भी ऐसा हुआ है तो आपको क्या करना है, और अगर आप भी इस तरीके की कुछ वेबसाइट्स में जो पोर्नोग्राफिक कंटेंट से रिलेटेड होती हैं या अब्यूसिव कंटेंट से रिलेटेड होती हैं, अगर वहाँ पर आप जाते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि इस तरीके के झांसे में आप ना आएँ, इस तरीके की गतिविधियों में आप ना पड़ें, क्योंकि आपको भी बनाया जा सकता है ठगी का शिकार। नमस्कार, आपने शुरुआत की है अशोक पांडे के साथ Legal Advice में, जहां पर कानून की जानकारी हम आप तक पहुंचाने का करते हैं प्रयास और नए-नए जो कानून आते हैं वो भी बताते हैं, किस तरीके से आपको बचाव करना है कानून से अपना वो भी हम बत-, बताते हैं। तो इस वजह से नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए मुद्दे पर आते हैं और बात करते हैं। अगर आप किसी सेक्सुअल कंटेंट को देख रहे हैं, आप किसी पोर्नोग्राफिक वेबसाइट को विजिट कर रहे हैं, चाहे मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप या कंप्यूटर के माध्यम से हो, तो आपको किन बातों का रखना है ध्यान। सबसे पहली बात तो ये है कि जब कभी भी आप इस तरीके के कंटेंट में जाएं, एक तो जाएं नहीं, और अगर जाते हैं तो आपको इनकॉग्निटो विंडो का यूज़ करना है। आप अपने मोबाइल पे, लैपटॉप में ये फाइंड आउट कर सकते हैं इनकॉग्निटो विंडो क्या होता है। वहाँ पर आपकी हिस्ट्री ट्रैक नहीं होती है। जो लोग हैं जो आपको ठगी का शिकार बनाते हैं वो आप तक आसानी से इसके माध्यम से नहीं पहुँच सकते। एक तरीके से वेब सर्फिंग का ये सिक्योर माध्यम होता है। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि इस तरीके की कोई भी मैसेज सरकार आपको नहीं भेजती है कि पच्चीस हज़ार रुपये और ऑनलाइन जुर्माना लगा दिया, पचास हज़ार रुपये ऑनलाइन जुर्माना लगा दिया, आप भेजो पैसे हमारे इस अकाउंट में डालो, अदरवाइज़ हम आपके खिलाफ। कई लोग इस तरीके के झांसे में आकर के अपने मेहनत की गाड़ी कमाई बर्बाद कर चुके हैं। अगर आपने गलती कर दी, इसका मतलब ये नहीं कि आप गलतियों को और करते जाएं, निरंतर आप गलतियों को करते जाएं। तो ये जो फ्रॉडस्टर है आपकी कमज़ोरी का, आपके डर का फ़ायदा उठाते हैं, आपको डरा करके पैसे ठगने की कोशिश करते हैं। आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आप ब्लॉक कर दें। आपका कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल फ़ोन हैंग हो गया, आप वापस से रीस्टार्ट करें, रीस्टार्ट हो जाएगा, या हिस्ट्री को डिलीट करें, या फिर भी नहीं तो आप किसी टेक्नीशियन के पास में जा कर के अपने कंप्यूटर को रीसेट या फॉर्मेट या कम जो भी आपने मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल किया है इस प्रोसेस के दौरान, आप उसे वापस से रीस्टार्ट या रीसेट कर सकते हैं।
महत्वपूर्ण बात मेरा कहने का आपको ये तात्पर्य था कि आप किसी भी तरह से इस प्रकार के झांसों में ना आएँ। अगर आपने ये ट्रांजैक्शन किए तो भी ऐसे ट्रांजैक्शन लेने के बाद, मान लीजिए आपको जो भी व्यक्ति ठगी का शिकार बना रहा है, आपसे उसने पाँच हज़ार रुपये मांगे, आपने वो पैसे डाल भी दिए, उसने कहा वो साइबर क्राइम डिपार्टमेंट से बोल रहा है या पुलिस डिपार्टमेंट से बोल रहा है या यूट्यूब की तरफ से बोल रहा है या कहीं से भी, आपने उसको पाँच हज़ार रुपये डाल भी दिए तो भी वो रुकने वाला नहीं है। वो आपसे और पैसे मांगेगा, आप और पैसे देंगे, वो आपसे और पैसे मांगेगा। इस वजह से स्पष्टता के साथ बात को ध्यान रखें कि ये सब कुछ आपको ठगने, आपको शिकार बनाने का एक ज़रिया है, आपको अपना करना है बचाव। अगर आप इस तरीके की ठगी या झांसे में आ गए हैं, आपको साइबर कंप्लेंट डिपार्टमेंट में ऑनलाइन या ऑफलाइन या मैनुअल शिकायत आप दर्ज करा सकते हैं। ऑनलाइन शिकायत उनकी जो ऑफिशियल Website होती है, अगर आपकी स्टेट की है या सेंट्रल, तो आप कर सकते हैं रजिस्टर। दूसरी बात ये, अगर आप मैनुअल करना चाहें तो अपने वकील के थ्रू या पर्सनली खुद लीगल रिप्रेजेंटेशन बना करके उनको भेज सकते हैं किस प्रकार की घटना मेरे साथ में घटित हो चुकी है, जो डिटेल्स है आप वो प्रिस्क्राइब करें। साइबर क्राइम डिपार्टमेंट उनको पकड़ने और उनको उनके गलत काम के लिए जो भी जुर्माना लगाना है या जेल भेजनी है, जो भी कानूनी प्रक्रिया है, ये अब उनका टेंशन। आप अपना काम पूरा कर लें, आपको ये स्टेप्स में काम करना है और किसी भी तरह से पैसे देने की आवश्यकता नहीं है, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है और सबसे बड़ी बात, डरने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये डर ही आपका दुश्मन है। आपके डर का ही फ़ायदा उठा करके आपकी जेब और आपका बैंक अकाउंट किया जाएगा खाली। आपको जानकारी अगर पसंद आई हो, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मुझे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल और लिंक है जहां से अपॉइंटमेंट बुक करके आपकी और मेरी हो जाएगी बात। आपने अपना कीमती महत्वपूर्ण समय अशोक पांडे यानी मुझे दिया था। आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें, इस कामना के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।